एक छोटे से गांव में आर्यन और विजय नाम के दो किशोर रहते थे। वे हमेशा रोमांच की तलाश में रहते थे। हाल ही में गांव में एक अजीब घटना हो रही थी, लोग अचानक गायब हो रहे थे। पुलिस जांच कर रही थी, लेकिन कोई सुराग नहीं मिल रहा था। आर्यन और विजय जिज्ञासा से भर गए और उन्होंने खुद ही जांच शुरू कर दी। उन्होंने गायब हुए लोगों के घरों का दौरा किया, स्थानीय लोगों से बात की और पुराने दस्तावेजों का अध्ययन किया। उन्होंने पाया कि गायब हुए लोग सभी एक ही पुराने, खंडहर हुए घर से गुजरते थे। घर के बारे में अजीब किंवदंतियां थीं, लोग कहते थे कि वहां अजीब चीजें होती हैं। आर्यन और विजय ने साहसपूर्वक घर में प्रवेश किया। घर के अंदर उन्हें एक गुप्त कमरा मिला। कमरे में एक रहस्यमयी दर्पण था। दर्पण में वे एक अजीब सी दुनिया देख सकते थे, एक ऐसी दुनिया जो हमारे वास्तविक दुनिया से अलग थी। उन्होंने महसूस किया कि गायब हुए लोग इसी दुनिया में चले गए थे। दर्पण के पीछे एक गुप्त रास्ता था। उन्होंने सावधानी से उस रास्ते का अनुसरण किया और दूसरी दुनिया में पहुंच गए। वहां उन्होंने पाया कि गायब हुए लोग एक अजीब सी जादूगर के कैदी बन गए थे। जादूगर उन्हें दूसरी दुनिया में लाता था और उनसे काम करवाता था। आर्यन और विजय ने जादूगर को हराने के लिए उसकी कमजोरी का पता लगाया। उन्हें पता चला कि जादूगर का जादू एक खास छड़ी पर निर्भर करता था। इस छड़ी नष्ट कर देने से जादूगर कमजोर हो जाएगा। उन्होंने चुपके से जादूगर के महल में घुस गए और छड़ी खोज शुरू की। छड़ी को ढूंढने के बाद उन्होंने उसे नष्ट करने की कोशिश की, लेकिन जादूगर ने उन्हें रोकने की कोशिश की। एक लंबी और कठिन लड़ाई हुई। आर्यन और विजय ने अपने साहस और बुद्धि का इस्तेमाल करके जादूगर के जादुई हमलों का सामना किया। आखिरकार उन्होंने छड़ी को नष्ट कर दिया और जादूगर को कमजोर कर दिया। कमजोर पड़े जादूगर पर आर्यन और विजय ने हमला किया और उसे हरा दिया। इसके बाद उन्होंने गायब हुए लोगों को मुक्त कराया और सभी साथ मिलकर अपनी दुनिया में लौट आए। गांव वाले बहुत खुश हुए जब उनके प्यारे लोग वापस आए। आर्यन और विजय को।